हेलो दोस्तों कैसे हो आप सब I hope आप सब अच्छे ही होगे मेरा नाम है दीपक Welcome back to K2K Moto Vlogs दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करेंगे Best 4 Naked Street Fighter Bikes के बारे में जो आप 1,50,000 On Road Price के आसपास परचेज कर सकते हो दोस्तों इस लिस्ट में 4 Bikes है और जिस बाइक के मालेज सबसे ज़ादा है वो बाइक रेंकिंग में सबसे पहले है तो अगर आपका बजट है 1,50,000 के आसपास और आपको एक Best Looking, Best Mile वाली और Best Features वाली बाइक चाहिए तो फिर आप इस वीडियो को एंड तक जरूर देखना और आपने अभी तक चैनल को सबस्क्राइब नहीं कर रखा है तो सबस्क्राइब कर लो अगर आपका किसी बाइक को लेके कोई भी डाउट है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बूछ सकते हो या फिर Instagram पी भी DM कर सकते हो तो बिना टाइम वेश्ट किए चलो या श्टार्ट करते हैं इस वीडियो को सो दोस्तो स्टार्ट करते हैं नमबर वन से दोस्तो नमबर वन पे है होंडा होरने 2.0 दोस्तो अगर आपका बजट वल लेक 50,000 के आसपास है और आपको सबसे best mileage वाली bike चाहिए तो फिर मेरे according Honda की Hornet 2.0 सबसे पहले नमबर पे आती है क्योंकि इस spike में आपको 40 GMPL के आसपास की mileage आराम से मिल जाएगी और साथी spike के अंदर features भी काफी अच्छे हैं और इस spike के looks भी काफी अच्छे हैं So overall ये bike एक value for money machine है प्राइस के बारे में अगर बात करें तो इस spike का extra room price है 1,28,000 और on road price है 1,48,000 दोस्तो segment के according spike के अंदर काफी अच्छे premium features भी हैं जो आपको इस segment में किसी और bike में देखने को नहीं मिलते और साथी spike की overall performance भी काफी अच्छी है एंजन के बारे में अगर बात करें तो इस bike में 184cc का 4-stroke single cylinder air-cooled fuel injected BS6 compliant engine है जिसकी maximum power है 17.26 PS maximum torque है 16.1 Nm with 5-speed transmission दोस्तो ये bike 160cc और 200cc segment की बीच में आती है क्योंकि इस bike के अंदर 184cc का एंजन है लेकिन दोस्तो इस bike की top end performance बहुत जादा अच्छी नहीं है और इसी वजैसे इस bike की mileage काफे अच्छी है बाकी features के बारे में अगर बात करें तो ये bike diamond frame पे based है जिसके अंदर Showa के premium upside down front focus है और rear में adjustable monoshock suspension है braking system के बारे में अगर बात करें तो इस bike में 276mm की front disc brake है 220mm की rear disc brake है with standard single channel ABS दोस्व इस bike के अंदर ये भी एक कमी है कि इस bike में dual channel ABS नहीं है लेकिन 160cc और 200cc segment में आप बाकी bikes को देखोगे तो उन bike में भी आपको dual channel ABS बहुत ही कम देखने को मिलता है tires के बारे में अगर बात करें तो इस bike में 110 upon 70 section का front tire है 140 upon 70 section का rear tire है जो की super wide tubeless tires है दोस्व इस bike की road पे stability और handling भी काफी अच्छी है और काफी अच्छी super wide tubeless tires होने की वज़े से इस bike की road पे grip भी काफी अच्छी है dimensions के बारे में अगर बात करें तो इस bike का weight है 142 kg so segment के according ये bike काफी lightweight machine है जिसके वज़े से इसका power to weight ratio भी काफी अच्छा है और fuel capacity है 12 liters की दोस्व बात करते हैं इस bike के electrical features के बारे में so इस segment के अंदर Honda की Hyundai 2.0 सिर्फ एक ही ऐसी bike है जिसके अंदर all LED lights का setup है क्योंकि इस bike के अंदर front में काफी अच्छी sharp looking LED headlight है with LED DRLs, LED tail light है, LED indicators भी है और साथ में fully digital instrument console भी है जिसके अंदर सारे features fully digital है so दोस्व इस bike के अंदर premium features काफी अच्छे हैं जैसे की Showa के upside down front forks, LED indicators, fully digital instrument console और साथ ही spike के अंदर hazard light switch भी है दोस्व आप Hornet 2.2 के अंदर Repsol Edition को भी purchase कर सकते हो जिसके overall body graphics काफी अच्छे हैं क्योंकि उस bike के अंदर dual tone type की color scheme है और साथ ही orange color के alloy wheels भी है तो दोस्व ये थी number one पे Honda Hornet 2.2 अगर आपका budget 12,50,000 के आसपास है और आपको best mileage वाली bike चाहिए तो फिर आप Hornet 2.2 को consider कर सकते हो अब हम बात करते हैं second bike के बारे में दोस्व second number पे है TVS की Apache RTI 204V BS6 दोस्व टीविस की Apache RTI 204V एक fully loaded features वाली machine है इस bike के अंदर भी features काफी अच्छे है साथ ही performance भी काफी अच्छी है और इस bike में आपको mileage भी काफी अच्छी देखने को मिलती है और मेरे कोडिंग ये bike भी एक value for money machine है जिसको आप 15,000 on road price टेक के आसपास purchase कर सकते हो प्राइस के बारे में अगर बात करें तो RTI 204V में सिंगल चैनल EBS का एक शोरूम प्राइस है वलेक 27,000 और on road price है वलेक 49,000 लेकिन दोस्व अगर आप इस bike में dual channel EBS variant को purchase करना चाहते हो तो उस bike का on road price थोड़ा ज्यादा है RTI 204V dual channel EBS variant का एक शोरूम प्राइस है वलेक 32,000 और on road price है वलेक 54,000 तो dual channel EBS variant के लिए आपको थोड़ा सा एक्स्टा स्वेंट करना पड़ेगा एंजन के बारे में अगर बात करें तो इस bike में 197.75 CC का 4-stroke, single cylinder, oil-cooled, fuel-injected, basic compliant engine है जिसके maximum power है 20.82 PS maximum torque है 17.25 Nm with 5-speed transmission जो सो RTI 204V की भी engine refinement काफी अच्छी है इस bike में भी आपको काफी smooth और refined engine देखने को मिलता है और segment के according इस bike की performance भी काफी अच्छी है इस bike में आपको 35-40 kmpl के आसपास की mileage अराम से मिल जाएगी बागी features के बारे में अगर बात करें तो ये bike double cradle split frame पे based है और इस bike के अंदर adjustable telescopic front focus है जो कि एक first in segment feature है और pre-load adjustable monoshock suspension है braking system के बारे में अगर बात करें तो इस bike में 270 mm की front disc brake है 240 mm की rear disc brake है इस bike में आपको single channel ABS का भी option मिलता है और dual channel ABS का भी option मिलता है tires के बारे में अगर बात करें तो इस bike में 90 upon 90 section का front tire है 130 upon 70 section का rear tire है दोसो इस bike के अंदर आपको hornet 2.2 के जैसे super wide tires देखने को नहीं मिलते बस यहीं इस bike के एक छोटी सी कमी है dimensions के बारे में अगर बात करें तो इस bike का weight है 152 gauge seat height है 800 mm और fuel capacity है 12 liters की लेकिन दोसो इस bike के अंदर आपको assist and sleeper clutch देखने को मिलती है जो hornet 2.2 में नहीं है दोसो बात करते हैं इस bike के electrical features के बारे में तो इस bike के अंदर भी front में काफी अची sharp looking LED headlight है with LED DRLs rear में sharp LED tail light है और fully digital instrument console है जिसके अंदर bluetooth connectivity और turn by turn navigation system भी है और साथ ही इस में आप काफी riding stats को भी check कर सकते हो लेकिन दोसो इस bike के अंदर hornet 2.2 के जैसे LED indicators नहीं है तो दोसो ये थी second number पे TVS की Apache RTR 204V BS6 इस bike को भी आप consider कर सकते हो अगर आपका budget है बल्लेक 50,000 के आसपास अब हम बात करते हैं थर्ड bike के बारे में तो दोसो थर्ड नमर पे है बजाज Pulsar 220F दोसो बजाज की Pulsar 220F एक typical naked street fighter bike नहीं है और ना ही ये bike fully fair sport segment की bike है क्योंकि इस bike के अंदर आपको half fairing देखने को मिलती है लेकिन दोसो segment के according ये bike भी एक काफी अच्छी machine है जिसको आप 1,50,000 के आसपास purchase कर सकते हो प्राइस के बारे में अगर बात करें तो इस bike का एक शोरूम प्राइस है 1,25,000 और ओनरूर प्राइस है 1,44,000 दोसो इस bike में भी आपको 35-40 kmpl के आसपास की mileage अराम से मिल जाएगी और engine के बारे में अगर बात करें तो इस bike में 220cc का 4-stroke single cylinder oil-cooled fuel-injected BS6 compliant engine देखने को मिलता है जिसकी maximum power है 20.4 PS और maximum torque है 18.5 Nm with 5-speed transmission लेकिन दोसो इस bike की fuel capacity काफी अच्छी है जो है 15 liters की इस bike के साथ अगर आप long ride करते हो इस bike के साथ आप काफी अच्छा distance cover कर सकते हो बागी features के बारे में अगर बात करें तो इस bike के अदर भी conventional type के telescopic front fox है और rear में 5-step adjustable nitrox twin shock absorber suspension है ब्रेकिंग system के बारे में अगर बात करें तो इस bike में 280 mm की front disc brake है 230 mm की rear disc brake है with standard single channel ABS और इस bike के dimensions के बारे में अगर बात करें तो इस bike का weight है 160 kg ground clearance है 165 mm और fuel capacity है 15 liters की दोस्तो बाकी features के बारे में अगर बात करें तो इस bike के अंदर electrical features उतने अच्छे देखने को नहीं मिलते है क्योंकि इस bike के अंदर वही same halogen headlight है LED tail light है और analog plus digital type का instrument console है tires के बारे में अगर बात करें तो इस bike में 90 upon 90 section का front tire है 120 upon 80 section का rear tire है तो दोस्तो ये थी 3rd number पे Bazaar Pulsar 220F इस bike में भी आपको 40 KMBL के आसपास के mileage आराम से मिल जाएगी और इस budget के अंदर ये bike भी एक value for money machine है अब हम बात करते हैं 4th bike के बारे में दोस्तो 4th number पे है Bazaar Pulsar NS200 दोस्तो बाजाज की तरफ से Pulsar NS200 अपनी segment के अंदर one of the most powerful machine है क्योंकि spike के अंदर Duke 200 वाला same engine है और इस bike के अंदर भी आपको ठीक ठाक mileage देखने को मिल जाती है price के बारे में अगर बात करें तो इस bike का extra room price है 1.33,000 और owner price है 1.53,000 दोस्तो इस bike का owner price 1.50,000 से थोड़ा सा ज़्यादा है लेकिन अपनी segment के coding spike की performance काफी अच्छी है इस bike में आपको top speed सबसे अच्छी देखने को मिलेगी engine के बारे में अगर बात करें तो spike में 199.5cc का 4-stroke single cylinder liquid cool fuel injected basics compliant engine देखने को मिलता है जिसकी maximum power है 24.5 PS maximum torque है 18.5 Nm with 6-speed transmission spike की fuel capacity है 12 liters की और ये bike perimeter frame पे based है और spike के अंदर भी front में conventional type के telescopic front forks है और rear में 5-step adjustable nitrox monoshock suspension है braking system के बारे में अगर बात करें तो spike में 300 mm की front disc brake है 230 mm की rear disc brake है with standard single channel ABS तो दोसो spike के अंदर भी हमें dual channel ABS का option नहीं मिलता ये spike के एक सबसे बड़ी कमी है tires के बारे में अगर बात करें तो spike में 100 upon 80 section का front tire मिलता है 130 upon 70 section का rear tire है तोसो spike में भी आपको 35 to 40 km के आसपास की mileage अराम से मिल जाएगी लेकिन अगर आपको top speed और top band performance सबसे अच्छी चाहिए तो फिर आपको bajaj की pulsar NS200 के लिए ही जाना चाहिए क्योंकि spike में आपको सबसे अच्छी performance देखने को मिलेगी लेकिन दोसो spike में आपको features के साथ compromise करना पड़ेगा क्योंकि spike के electrical features उतने अच्छे नहीं है spike के अंदर वही same halogen headlight है LED tail light है और analog plus digital type का instrument console है और दोसो bajaj नहीं pulsar NS200 के new variant के अंदर बहुत ज़्यादा changes नहीं किये है इस bike में सिर्फ आपको new color scheme देखने को मिलती है और बाकी भही same features देखने को मिलते है तो दोसो यह थी 4 best bikes जिनको आप 1,50,000 on the price tag के आसपास purchase कर सकते हो दोसो segment के according यह सभी bikes काफी अच्छी है इन सभी bikes में आपको mileage भी काफी इच्छी देखने को मिलती है दोसो आप अपनी priority के इसाप से इन में से कोई भी bike को purchase कर सकते हो तो दोसो आज की वीडियो में इतना ही I hope इई वीडियो आपको पसंद आई होगी अगर कुछ भी इस वीडियो में आपको अच्छा लगा हो तो लाइक जरू कर देना और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं करका है तो सब्सक्राइब कर लो मिलते हैं गी वीडियो में Till then ride safe, drive safe